दोस्तों सब्स्राइब करना नहां भूले माई फोतोग्रफिक चाणेल को और μिल्ए आईक उन को दबाओ लिट्र भूटे विडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों में हुँ आपका दोस्त मोनों जो होर आप देख रहें माई फोतोग्राफिक चानेल दोस्तों तो इसी महिने के आक्टोबर के 18 तारिकों Adobe Photoshop ने 18 वरजन के बाद 19 वरजन लांच किया है और वह अभी Adobe Photoshop CC 2018 के नाम से जाना जाएगा इस Adobe Photoshop 2018 में कुछ भेतर इन अपडेट्स उन्होंने हमें दिये है यूज करने के लिए तो चले हम इसी फीचर के बारे में जान लेते हैं तो चले शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते एक Welcome Screen हमारा Open हो गया है इस Welcome Screen में हमने अभी जो फाइल रिसेंट में कुछ काम क्या होगा तो उसका रिसेंट यहाँ पर आपको दिखाई देगा यहाँ पर CC फाइल मतलब CC फाइल मतलब जो आप लाइट रूम में फोटो अफ़ोड करते हैं क्रीटिव क्लाउड में तो आप इससे पर फोटोशॉप में एक्सेस कर सकते हैं आपके क्रीटिव क्लाउड के आकाउंट से तो यह एक नया फीचर इसमें एड हो गया है दोस्तों तो चलिए हम दूसरे फीचर के अब आप अपने सोशल मेडिया भी आप शेर कर सकते हैं जैसे कि या पर लाइट रूम फोटों और अलग अलग याप przysz इसमें पर शेर कर सकते हैं तो यह एक नया फीचर दिया अब हम चलते हैं तीसरे फीचर की तरफ two three feature इंहोंने दिया है रिच टूल टिब्स और ईसा तूल है जो फोटो्शॉप में नए है और फोटो शॉप सीखना है लोगों के लिए फोटो शॉप का यह जो नए फीचर दिया है रिच तूल टिप यह बहुत ही अच्छा साबित हो हो सकता है तो चले मैं दिखाता हुरी है रिच टूल टिप्स क्या है अभी आप जो टूल बार देख रहे हैं उसमें आगर आप अपने करसर को लेके जाएंगे और कुछ सेकन के लिए रखेंगे तो यहां पर आपको हर एक टूल का एक टुट्रेल वह दिखाने लगता है तो यहां पर मूट तूल है संवाइख कर देखा रहा है फिर हम थोड़ा सा रिक्टेंगर मार्कि तूल में आते हैं तो एखेंगे तो देखने से क्म करते हैं ये इसमें आपको देखने मिलेगा झार यहां पर यहां पे ला सीर माइन रशा॥ क्मारे टो अमावते हैं आहां टोम् technical जैसे-जैसे आप यहां पर नीचे आएंगे बिख सब्सक्राइध डिक यह जो बीगिनर के लिए बहुत या अच्छा साबित हो सकता है यह नया अड़ोबी फोटोशॉप सीची दो हजर आठरा कि एरेजर टूल ग्रेडियन टूल ब्लर टूल कि डॉच टूल कि पेंट टूल कैसे यूज़ करते हैं तो इस तरह से एक रीच टूल टिप्स इन्होंने फोटोशॉप सीची दो अजर आठर में आया है नया फीचर जो बीगिनर लोगों के लिए जो बीगिनर फोटोशॉप में है जो फोटोशॉप नया से सीखना चाहते हैं तो उनके लिए एक अच्छा तूल साबित हो सकता है किर हम आगे चलते हैं वल्दित कि यहाँ पर आपको ट्रीडार दिखेंगे यहां पर आप व्कलिक करेंगे कि अ यहाँ पर आप अपना है टूल वर कश्टमाइज कर सकते हैं यहां पर बहुत सारे टूल जो हमारे टूल बार में आप तूल बार को कुष्टमाइज कर सकते हैं आपने सबसे कीवोड शॉटकट यहां पर दे सकते हैं अगर आपको है अब डिषटिह रखना यंशन है यहां पर Health कosta कर दो यहां यतना ओफिन धिया है इन्हों पीर आते हैं वाराईबल फॉंट्ट्ट्प में क्या होत है वरेवल फॉंट मतलब यहां पर आपको फॉन का जो प्रॉपर्ट्टी है वहां पर आप देख सकते हैं विए आ यहाँ पे जितने भी फान्ट है हर एक फोर्ण को कुछ कहीं पर आपको एक विए आर सीम्बॉल दिखाये देगा विय आर यहाँ पर दिखो यहंद रिय का शिंबॉल मतलब वर्वल फॉंट अगर आप विवल कोल दो तो आपको फॉन के प्रॉफरटी में आपको को फॉन के प्रॉपरटी में यहापे वेत विर्थ और स्लंट यह तीन आप ऑप्शन नये आ गये है इसमें आप इसे अका जो भी टेक्ष्न है उस्को आप सेलेट कर लो और यहां से आप उसक beter पा वेट अपने हिसाब से एड़ेट कर सकते हैं आप देख सकते हैं जैसे मैं अपना सिख्बर एड़ेट कर रहा हूं आप यह वेट का जो ऑप्षिन है अपने हमारा टेक्स्ट अलग-अलग तरह से दिखा रहा है यहां पे विड्थ विड्थ कि यहां पेस्लैंट तो यह तीन ओप्षिन इन्हों ने दिए है वेट विड्थ और स्लैंट यह नए नए फोटोशॉप में आपको देखने को मिलेंगे तो दोस्ता अब हम चलते हैं आगे के नए फीचर के तरफ जो है पेस्ट पेस्ट के बारे में पेस्ट विदाउट फॉ कोपी बना लेते हैं पहले हम फोटोशॉप में क्या करते थे दोस्तों अगर मुझे यह मैं इसका थोड़ा स्टाइल चेंज कर लेता हूँ यहां पर इसका वेट कम कर देता हूँ जीरो कर देता हूँ तो आप यहां पर देख सकते हैं दो अलग-अलग टेस्ट है आरेक का ले आउट और उसका जो स्टाइल अलग है फहले फोटोशॉप में क्या होता था अगर मुझे यह टेक्ट कॉपी करना है यहां पर मैंने कॉपी किया और हमारे दूसरा जो टेक्ष्ट है उसमें मैंने कॉपी कर लिया तो उपर का जो लेयर का जो स्टाइल है वो सेम दूसर करेंगे तो नीचे का जो टेस्ट का स्टाइल स्टाइल था वह उपर वाले टेक्ट में से कॉपी हो गया तो इस तरह से एक और एक नया फीचर इन्हों ने दिया है पेस्ट विदाउट फॉर्मेटिंग एक अच्छा फीचर है तो दोस्तों आभी हम आगे चलते हैं याड़ोवी फोटोशॉप से से 2018 के अगले फीचर के तरफ वह ब्रस से रिलेटेड और उसका नाम दिया है नया नाम दिया है स्मूथिंग तो इसमें क्या होता है कि समझा भी मैंने एक ब्रश सेलेट गिया और यहां पे आप देख सकते ब्रस सेलेट करने के बाद कंट्रोल पैनल में आपको पहले जैसे फोटोशोप में और फ्लो का ओप्शन आता था तो इसमें नया एक टाब आगया है स्मूथिंग का यहां पे कैसे उसे यूद्स करते मैं बता देता हूं यहां पर इसे जीरो करो यहां पर एक ब्रस सेलेट करो और यहां पर मैं जल्दी जल्दी में एक लाइन ड्रॉक कर देता हूँ तो यहां पर यह ड्रॉइंग मैंने जल्दी जल्दी में जिगजग लाइन बना दिये हैं अब मैं इसे 100% अब यहां पर जो स्मूतिंग को ऑप्शन है इसे मैं यहां पर 100% कर देता हूँ पर पर संद करने के बाद उसी गति से उसी स्पीड से में जिग जग के लाइन बना देता हूं तो दोस्ता आप देख सकते हैं जह से मैंने यहां पर स्मूतिंग का 100% किया तो तो हमारा जो भी जिग जग का लाइन का जो भी कॉर्णर था जो फ्रोक था जो एजस्ट यह वह सभी कॉर्णर सौफ हो गया है तो एक नया फीचर आ गया है अभी आप अभी हम दूसरे तरफ देखते हैं यहां पर आपको स्मूतिंग के सामने आपको एक गेर का आइकोन देखाई देगा उस गेर के आइकोन में आपको चार ओफशन दिखाई देंगे पूल स्ट्रिंग मोड श्ट्रोक कैच अचप कैच अचप ऑन स्ट्रोक एंड तो कैच अचप ऑन स्ट्रोक एंड हम देखते हैं अगज तो दोस्ता आप देख सकते हैं यहां पर मैंने एक लाइन ड्रॉ किये हैं और माउस का बटन अभी तक मैंने छोड़ा नहीं है जो दूसरा पॉइंट है और बीच में एक पिंग कलर की लाइन हमें देख रही है तो यहां पर मैंने इतना बड़ा छोड़ दे तो पूरा यह लाइन कंप्लेट कर देगा जहां पर मेरा माउस का एंड़ पॉइंट है अभी हम दूसरा ओप्षन है यहां पर स्ट्रोक कैच अफ यह लेते हैं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यहां एक लाइन डॉक करता हूँ और बीच में छोड़ देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा माउस का एंड पॉइंट बहुत दूर था और जैसे मैंने माउस का बटन छोड़ दिया तो ब्रश का जो लाइन था वो वही पे स्टॉप हो गई अगर मैं सेम वही प्रोसेस माउस का बटन छोड़े भी न करू तो हमरी यह लाइन पूरी तरह से से कंप्लिट हो जाएगी यह इसका एक नया फीचर है स्ट्रोक कैचप और अब अभी हम आगे चलते हैं पूल स्ट्रिंग मोड के तरफ यह हम अगर सेलेट करेंगे तो आप थोड़ा सा ब्रश का साइज बड़ा दिते हैं हेःँ कि अदैगा लस्ताप यहां पे देखेंगे यहां पर मैंने प्रश और अजया यहाई पहर by मैं और मास को नहीं दूसरे च्रंपे दाता है या फिर नीचे आता हूँ या फिर मैं साइड में जाता हूँ तो आप देख सकते यहाँ पे किसी भी कॉर्णर को हार्डनेस नहीं है सभी कॉर्णर एकदम सॉफ्ट हो गए है तो यह एक नया फीचर इसमें अभी इन्होंने दिया है तो दोस्तों योशर शपक सीच दो हजराटर का सबसे बहतरीन और बहुती अच्छा सा एक नया फीचर यहाँ पे दिया है जो है पेंटूल के रिलेटर यहाँ पे हम पेंटूल पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे कर्वेचर पेंट तूल का एक नया option यहाँ पर इन्होंने दिया है तो चलो हम इसे यूज करते हैं यहाँ पर मेरे पास एक diagram है यहाँ पर मैं एक जो हमारा जो starting point में यहाँ पर paint tool का select करूँगा और दूसरा पॉइंट में यहाँ पर दूँगा तो आप देख सकते कितने अच्छी तरह से यह कर वेचर पेंट कितने खूबसूरत तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है तो इस तरह से फोटोशॉप का नया फीचर यहाँ पर आ गया है तो कारवेचर पेंट टूल यह एक एड़वी फोटोशॉप सीसी दो आजर आटरा का एक नया फीचर है दोस्तों यह बहुत ही अच्छा फीचर इन्होंने दिया है और आगे चलके हमारे बहुत से फोटोश इसके लिए आपको यहाँ पर एडिट में जाके प्रेफरेंसेस और प्रेफरेंस का जो डायलक बॉक्स ओपन होगा वहाँ पर आपको लाश्ट में टेक्नलोजी प्रिव्यू एक करके एक ओप्शन है वहाँ पर आपको एनेबल पेंट सिमेंटरी चेक करना है चेक करने के बाद आपको यहाँ पर ओके करो ओके करने के बाद आप यहाँ पर एक नॉर्मल कैन्वस लेलो वाइट वाला ब्रस हमने सेलेट कर लिया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने ब्रस सेलेट किया तो यहाँ पर कंट्रोल पैनल में लास्ट में बटर फ्लाय का एक सि हम इसमें आप देख सकते ह bene vyole oh you are in दिवल एक्सेस न्युन डायग्नोल और कुछ पाथ जैसे कुछ बनाए तो पहले हम निव अटिकल पर आते हैं से हम लिजाना कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर दो हिस्से बन गए हमारा जो कैन्वस है इस लाइन के वज़े से हमारे कैन्वस के दो हिस्से बन गए है तो यहाँ पर समझा भी मैं लेफ्ट में कुछ भी ड्राइंग करता हूँ वही ड्राइंग पेज के दूसरे तरफ रिफिलेक्ट होके वो डिजाइन वहाँ पे बनने लगता है अब यहाँ पे हम लेते हैं दूसरा ओप्शन वर्टिकल इसे हम थोड़ा एड्जेस्ट कर लेंगे पेच के दो भाग बन गए यहाँ पे एंटर किया जैसे मैं यहाँ पे ड्राइंग करने चालू करता हूँ तो दूसरे तरफ उसका रिफिलेक्शन तैर होने लगता है और यह है होरिजोंटल फिर यहाँ पे है न्यूट ड्यूट एक्सिस यह पेच को चार हिस्सों में बाड़ देगा और आप यहाँ से एंटर करेंगे और आप आप देख सकते हैं जैसे ही मैं ड्राइंग करने लगा तो यह इसके जो पेच के जो चार हिस्से थे वो चार हिस्सों में डिजाइन बनने लगा फिर हम आते हैं अगला ओप्षिन न्यू डाइगनॉल यह भी वही उसी तरीके से यह काम करेगा फिर आगले ओप्षिन में आते हैं न्यू वेवी तो यह इस तरह से एक वेव का लाइन यहाँ पे आ गया फिर हम आगे चलते हैं न्यू सर्कल फिर आगे चलते हैं न्यू स्पाइरल अपिस पेंट सिमेंट्रीके टूल के मदद से आप अपन खूद का भी एक पाथ बना सकते हैं यहां पे मैं पैंट टूल यूज करूंता हैं और कार्वेचर पेंट ले लिया है यहां पे मैं आप नहीं सबसे कोई भी एक पाथ बना लेता हूँ लोग यहां प contract अब यहांसे में प्रइस्ट्रिकर पाइब लिया है तो यहां पर हो गया तो यह पर आप ब्रेश्ट टूलुँए और यहां पर unless and inside कोमगा और यह मेरा फात्रेडियो हो गया अब यहांसे में God simply करonces तो दोस्तों यह थे Adobe Photoshop CC 2018 के कुछ खास फीशर तो दोस्तों यह थे Adobe Photoshop CC 2018 के कुछ खास और भेतरिन अपडेट्स इसमें बहुत से ऐसे फीचर जो मैंने अभी तक बता ही नहीं लेकिन जैसे हमारे ट्विट्रेल्स आगे बढ़ेंगे आप उस ट्विट्रेल में इनके इस Adobe Photoshop CC 2018 क अपडेट्स या फिर जो नए फीचर है आप जान सकेंगे तो दोस्तों कैसे लगा आज का हमारा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करो अपने दूस्ते के साथ शेर करो सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी झाल झाल झाल